हेलो फ्रेंड्स विल्कम बेक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भी कि इस वीडियो में अभी कि इस वीडियो में हम लोग बात करें 6 लाग सिक्षकों के लिए यहाँ पे आए एक बैड निउस की तो जैसा कि आप सभी को पताई है कि सितंबर का महीना चल रहा है और सितंबर महीने के बेतन का जो है अब भुक्तान होगा और उसी को लेकर के यहाँ पर एक आदेश पत्र पहले से जो काफी पहले से जारी है वो अभी काफी अधिक वाइरल हो रहा है जिसमें यहाँ पर सिक्षकों के बेतन का टोती की आदेश की बात है और सिख्षकों के बेतन में से 6000-2000 रुपए यहाँ पे काटे जाएंगे तो यहाँ पे क्यों काटे जाएंगे 1000-2000 रुपए सारा कुछ हम Lूग इस वीडियो में डिसकेशन करने वाले हैं तो चलिए चलते हैं हम लोग अगले स्लाइड पे और आप लोग को डिटेल्स में बताते हैं यह जो आप पत्र देख रहे हैं वो बिहार सरकार वाने जे करवी भाग के द्वारा जारी किया गया पत्र है और यह काफी पूराना पत्र है, 7-9-2011 में ही जारी किया गया है, और इसी में पूरा डीटेल्स दिया गया है कि वह आप लोग का वेतन कटेगा, आफी का नहीं बिहार सरकार के जितने भी करमचारी है, उन सभी का सितंबर महीने में वेतन की कटोती की जाती है, तो प्रेशक है रजित पुहानी वानिज्यकर आयुक्त सचिव बिहार पत्ना, और सेवा में राजपाल के परधान सचिव बिहार, विधान सवा सचिव बिहार, विधान परश्चत महानी बंधक पत्ना, उच्च न्याले पत्ना, सभी परधान सचिव अस्थानी आयुक्त बि अधिकारी बिहार पटना अब आगे देखेगा भी सह में तो बिहार राज्य में बिहार पेशा वैपार आज भी का एवमकारे नियोजन कर अधिनियम 2011 के लागू होने के उपरांत कारियालों में कारियरत कर्मियों के सितंबर 2011 माह के वेतन में शुरूत पर पेशा करकी कटोती करने के संबंध में यानि कि पेशा करकी कि जाएगी महोद है विदित हो की बिहार राज्य में पेशा कर लागू कर दिया गया है इसके आलोक में बिहार राजी के सभी कारियालों में कारे रतकर्मियों के महा सितंबर 2011 के वितन से पेशा करकी कटोती निम्नदर से की जाएगी यहाँ पे अगर देख सकते हैं आप लोग का वार्शी का आए तिन लाख रुपे से पांच लाख रुपे के बीच है तो आप लोग को एक हजार रुपे जो है आप लोग का पेशा कर कटे का सितंबर महीने में वहीं आप लोग का अगर बात करिएगा पांच लाख से लेकर के दस लाख तक की अगर बेतन है तो दो हजार रुपे कटेंगे और 10 लाग से अगर उपर आपका वेतन है तो 25-100 रुपय यहां पर आपका कटने वाला है तो 3 लाग से 5 लाग वाले में यहां पर लगभग 80% सिक्षक आते हैं और उसके बाद 5 लाग से लिकरके 10 लाग तक कि रुपय के वेतन में लगभग 20% सिक्षक आते हैं तो हजार से दो हजार रुपे आप लोग के वेतन में से सितंबर महीने में कटने वाले हैं इसी क्या धार पर सभी निकासिय वेनन पदाधिकारे को यह सुनिशित करना है कि महा सितंबर 2011 के वेतन से विहित दर्शे सुरोत कर पेशा करकी कटोती कर ली जाए अता अनुरोध है कि अपने कारियाले अपने अधिनस्त सभी कारियाले के निकासिय वेनन पदाधिकारी को निर्देश देने की किरपा के जाए कि पेशा करकी कटोती महा सितंबर 2011 को वितन से शुरोत पर कर ले बिहार पेशा ब्यापार आज इभी का अबमकार नियोजन अधिनियम अबली दोजरेगार अभी भागे वेबसाइट www.biharcommercialtax.com पर देखा जा सकता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सेगी नेचर वगएरा इसमें किया हुआ है इसी क्या आलोग में आप लोग के जो है वेतन में यहाँ पर बात करिएगा तो सितंबर महीना चल ला है तो सितंबर महीना के जब आप लोग का वेतन आएगा तो उसमें एक हजार रुपए जिनका जो है 5 लाग तक बेतन होगा उनकी कट उती होगी और जिनका पांच लाग से 10 लाग के बीच होगा तो उनका दो हजार और दस लाग के उपर वाले जितने भी सिक्षक होंगे या फिर जितने भी करम चारी होंगे उनको पचीस सो रुपए उनके कटेगा हेलो फ्रेंड्स विल्कम बेक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भी कि इस वीडियो में अभी कि इस वीडियो में हम लोग बात करें छे लाग सिक्षकों के लिए यहाँ पर आए एक बैड निउस की तो जैसा कि आप सभी को पताई है कि सितंबर का महीना चल रहा है और सितंबर महीने के बेतन का जो है अब भुकतान होगा और उसी को लेकर के यहाँ पर एक आदेश पत्र पहले से जो काफी पहले से जारी है वो अभी काफी अधिक वाइरल हो रहा है जिसमें हाँ पर सिक्षकों के बेतन काटोती की आदेश की बात है और सिक्षकों के बेतन में से जो है एक हजार से दो हजार रुपए यहाँ पर काटे जाएंगे तो यहाँ पे क्यों काटे जाएंगे 1000 से 2000 रुपे सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिसकेशन करने वाले हैं तो चलिए चलते हम लोग अगले स्लाइड पे और आप लोग को डिटेल्स में बताते हैं यह जो आप पत्र देख रहे हैं वो बिहार सरकार वानिज्य कर विभाग के द्वारा जारी क्या गया पत्र है और यह काफी पूराना पत्र है 7.9.2011 में ही जारी क्या गया है और इसी में पूरा डिटेल्स दिया गया है कि वो आप लोग का वेतन कटेगा आफी का नहीं बिहार सरकार के जितने भी करमचारी है उन सभी का जो है सितंबर महीने में वेतन की कटोती की जाती है तो प्रेशक है रजित पुहानी वानिज्यकर आयुक्त सचिव बिहार पतना और सेवा में राजपाल के परधान सचिव बिहार विधान सवा सचिव बिहार विधान परिश्चत महानी बंधक पतना उच्च न्याले पतना सभी परधान सचिव अस्थानिय आयुक्त बिहार अब आगे देखेगा विशह में तो बिहार राज्य में बिहार पेशा वयापार आज भी का एवमकारे नियोजन कर अधिनियम 2011 के लागू होने के उपरांत कारियालों में कारियरत कर्मियों के सितंबर 2011 माह के वेतन में शुरूत पर पेशा करकी कटोती करने के समद्ध में यानि कि पेशा करकी जो है यहाँ पे कटोती की जाएगी महोद है विदित होकी बिहार राज्य में पेशा कर लागू कर दिया गया है इसके आलोक में बिहार राज्य के सभी कारियालों में कारियरत कर्मियों के माह सितंबर 2011 के वेतन में से पेशा करकी कटोती निम्नदर से की जाएगे यहाँ पे अगर देख सकते हैं आप लोग का वार्षी का है तीन लाख रुपए से पांच लाख रुपए के बीच है तो आप लोग को एक लाख रुपए एक हजार रुपए जो है आप लोग का पेशा कर कटे का सितमर महीने में वहीं आप लोग का अगर बात करिए पांच लाग से लेकर के दस लाग तक की अगर बेतन है तो दो हजार रुपए कटेंगे और दस लाग से अगर ऊपर आपका बेतन है तो पचीस सो रुपए यहां पे आपका कटने वाला है तो तीन लाग से पांच लाग वाले में यहां पे लगभग 80% सिक्षक आते हैं और उ सब्सक्राइब को सुनिश्य करना है कि महा सितंबर 2011 की वितन से शुरोत करकी कट्वती कर लिजाने अदिनस्थ सभी काडियाल आई पताधिकारी को निरुदेश देने की किर्पा की जाए की पेशा करकी कटोती महा सितंबर 2011 को वितन से सुरोत पर कर ले बिहार पेशा ब्यापार आज भी का अबमकार नियोजन अधिनियम अबली 2011 विभागे वेबसाइट www.biharcommercialtax.com पर देखा जा सकता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सिगनेचर वगएरा इसमें किया हुआ है इसी क्या लोग में आप लोग के जो है वेतन में यहाँ पर आज यहाँ पर बात करिएगा तो सितंबर महीना चल ला है तो सितंबर महीना के जब आप लोग का वेतन आएगा तो उसमें एक हजार रुपए जिनका जो है पांच लाग तक बेतन होगा उनकी कटोती होगी और जिनका पांच लाग से दस लाग के बीच होगा तो उनका दो हजार और दस लाग के उपर वाले जितने भी सिक्षक होंगे या फिर जितने भी करमचारी होंगे उनको पचीस सो रुपए उ